इनके लिए आम इस साथ देश है चापलुसी छोड़ी जी और अगर याद रहेगा और ना थूराम गोट से जी इतिहास याद रखेगा सुष्टा जी ये कर्दारी है इसको कहते हैं देश के साथ कर्दारी आगकर को सिर्फ और सिर्फ प्रबगेंडा करना है बढ़िया अंग्रेल जी बोल करके बढ़िया चेहरा पे जो है उसको कहते हैं जादा गोरा दिखने के लिए ये मीडिया के बेसिक करेक्टर को आज मार रहा है टीवी डिबेट्स पर अक्सर बीजेपी नेता ही चाहे दिखाई देते हैं और मेडिया भी उनसे सवाल ना करते हुए उल्टा डिबेट में मौझूद विपक्ष पर उंगलिया उठाने लगता है पर कुछ नेता और परवक्ता ऐसे भी हैं जो मेडिया और बीजेपी नेताओं पर पलट वार भी करते हैं हम आज बात करेंगे CPI के नेता कनहिया कुमार की जो अपने विवादत बयानों को लेकर सुर्खियों में रहते हैं वे अपने भाषनों में और TV डिबेट्स में सरकार और मीडिया की जम कर लूचना करते हैं हम देखेंगे कुछ ऐसे भाषन और डिबेट जिसमें कनहिया कुमार सरकार और मीडिया पर जम कर परसे हूं इंडिया न्यूस पर JNU के मुद्धे पर एक डिपेट में तीपक चुरसिया ने कनहिया कुमार से सम्विधान पर सवालों में उल जाने की कोशिश की पर कनहिया ने एंकर को इसका पलट चुआप दिया अगर इंडिया न्यूस के लिए काम करते हैं मुझे आप इंडिया न्यूस के लिए काम करते हैं मुझे पर लेफ्ट वसेज राइट को लेकर न्यूस 24 पर एक डिबेट हुई जिसमें कनहिया कुमार भी शामिल थे जन्ता में से किसी एक ने गोडसे के मुद्धे पर सुबराष्ट्रा से सवाल किये तो वे इस पर गोल मुल जवाब देने लगी तब ही कनहिया ने इस पर उनके लोचना करनी शुरू करती आपकी पार्टी आप जिस आइडिलोजी को बिलॉंग करते वो कहता है लेनिन आतंगवादी है उसने बहुतों को रेक टेरर में मारा है और मानता हूं मैं भी लेकिन नाथू राम गोडसे ने भी तो हमारे फादर आफ नेशन को मारा तो उसे आप क्यों ने टेररिस्ट मान अरे सेक्ठ पार्ट पर बोलने दीजेगा तो ना सेक्ठ पार बोल रहे हूं नाथूराम गोडसे घी पहर आरे से का कथिर नाथूराम गोडबसे जी पर जी पिश्फ सुन तो लिजे बोलने तो दिजेंगे आप लोग बोलेगे नहीं कि ये कल को हाफी그 सही जी चुकी नौ नहीं ठोड़ा डाइवर्ट किया हम एक मिनें डाइवर्ट करेंगे पुले करेंगे अगर उन्होंने महात्मा गांदी का उन्होंने मुर्डर किया है अगर याद रहेगा अगर हत्या की है और नाथू रामगोट से जी इतिहास याद रखेगा सुष्टा जी ये करदारी है इसको कहते हैं देश के साथ करदारी डिबेट्स में ही नहीं अपने भाशनों में भी वे मोधी जी और गोद्री मीडिया पर पलटवार करते रहते हैं नागपूर में अपनी स्पीच के दुरान कनिया ने मोधी जी की काफिय लोचना की और लोगों को खूब हसाया भी मोधी जी बहुत बढ़िया आदमी है अजय साभी आप सोच लिजी हमको कोई दिख्यत नहीं है तो मोधी जी कहते हैं कि हमको विपक्ष काम नहीं करने दे रहा है बताईए 56 इंच का सीना 282 सीट जिधर देखिये उधर ही भाजपा की सरकार तो जिधर नजर उठाईएगा उधर भाजपा की सरकार है तब भी भी पक्ष काम नहीं करने दे रहा है इस पे आपको विश्वास होता है यह है प्रोपगेंडा आजकल हमको अगर किसी को भी हसाना हो तो हम कहें देते हैं मोदी जी बहुत अच्छा आदमी है अगर जोर से नहीं हसा तो हम कहें देते हैं कि मोदी जी सबसे सचा आदमी है यूनिवर्सल टूठ टाइप का हो गया है मोदी जी कभी सच नहीं बोल सकते हैं यह उन्वर्सल जैसे होता है ना उन्वर्सल टूथ मोदी जी के लिए हम एक सब्द इस्तेमाल कर सकते हैं उन्वर्सल लाई आप अपने दिल पर हाथ रख करके हमको बताईए कि आपका अच्छा दिन आ गया तब आप कैसे कहते हैं मोदी जी बढ़ी आदमी है और जब हम मुझते हैं तो कहते हैं कि मोदी जी का बिरोध करने का अलावे आपके पास कोई काम नहीं है हम बोले हम इतना निकम्मा है कि एक निकम्मा पढ़ान मंत्री का बिरोध करने का अपना काम समझे हम JNU में हिंसा के मुद्धे पर India Today की डिबेट में बीजेपी नेता और कनेया कुमार आमने सामने आये बीजेपी नेता ने जब कनेया को सवालों में उल्चाने की कोशिश की तब कनेया ने उन पर पलटवार किया और उनकी बूलती बंद कर दी इन्होंने जो शुरुवाती लाइन बोला, इमोशनल, यह डबल स्पीक है, दोगला पन है, इन्होंने फोजिउची की बात की, क्या 76 जब CRPF के जो गाली मत दिजे, आपका जनम कब हुआ, आपका जनम कब हुआ, आपका जनम कब हुआ, तो इसलिए आपको तिया नामेन अब पता होगा तो आप प्रोटेस्ट हो रहा था तो आप पहले थे क्या किये थे बोलिये जाजीब जीज बोल रहा है इनको टुकड़े टुकड़े गांड अपजल गुरू पाटी इनको इनको इनके लिए आम इस साथ देश है चाप लुशी छोड़ दीजेए चुप रहो कर्वियो में कनिया को बुलाया गया इस चो में स्टूडियो में मौजूद जनता के सवालों का जम कर जवाब कनिया ने दिया और सरकार पर करड़ी अलोचना की आप लालु यादव जी से मिलते हैं उन लालु यादव से जो शाब उद्दीन के साथ खड़े हैं अब मेरा सवाल आप समझ चुके हैं वो शाब उद्दीन जिसने चंदरशेखर का खून किया आपके अपने साथ ही, आपकी विचारधारा के साथ ही, आप जब जाके लालु यादव से मिल सकते हैं और आपको उनमें गलती नजर नहीं आती है, तो फिर कैसे आप ये सवाल खड़ा कर सकते हैं, कि राजनीती के लिए सिर्फ नरेंदर मोदी ही राजनीती कर रहे हैं, क्या कनेया कुमार राजनीती नहीं कर रहे हैं, क्या लालु यादव राजनीती नहीं कर रहे हैं, क्या लालु यादव राजनीती नहीं कर रहे हैं, जवाब सुन तक, मैं इसके बात स्विकार कर रहा हूं, कि मैं राजनीती कर रहा हूं, और मैं बामपंथी राजनीती कर रहा इसको स्विकार करने के एक तो इस देश की एक ताओर अखंड़ता में भरोशा करता हूं अपने मन में इस अपना आया कुछ मन लिए ऐसे नहीं होता है तो आप आज कहिए कि कश्मीर भारत का इंटीग्रल हिस्सा है यह इसमें कहने की बात है National School of Journalism में अपने भाशन के दोरान किसी ने गोदी मीडिया पर कनेया से सवाल किया इसके बाद अपने भाशन में कनेया ने गोदी मीडिया की काफी अलूचना की और मीडिया क्यूं एक तरफ है इसके बारे में भी पताया एक तरह के लोग वो हैं जो रविश कुमार को बहुत पशंद करते हैं और दूसरे तरह के लोग वो हैं जो नेशन वांट्स तो नो मैं बहुत बड़ा इंडिस्ट लिस्ट हूं और प्रधान मंत्री से मेरी दोस्ती है और मैं इस देश का 40% मीडिया ओन करता हूं तो सोभाविक रूप से प्रधान मंत्री से कोई सवाल नहीं पूछेगा दिन भर जो है वहां पर भक्ती चलता रहेगा और यह सब का सबसे बड़ा आसर यह हुआ है कि आज मीडिया से रिपोर्टिंग खतम हो गई है पहले रिपोर्टर हुआ करते थे एडिटर हुआ करते थे अब एंकर होते हैं और एंकर की पॉपलरिटी इतनी जादा है कि वो हर चीज के एक्सपर्ट हैं वो मंगल के भी एक प्रपगेंडा करना है बढ़िया अंग्रे जी बोल करके बढ़िया चेहरा पे उसको कहते हैं ज्यादा गोरा दिखने के लिए वह वेवस्था करके माइक ले करके उनको एक्सपर्ट बन जाना है यह मीडिया के बेसिक करेक्टर को आज मार रहा है यह थे कुछ भाशन और डिबेट जब कनेया कुमार सरकार और मीडिया पर बरसे हूं जो काम मीडिया के एंकरों को करना हो वो काम विपक्ष के नेता कर रही है सरकार से सवाल उठाना ये हमारे मीडिया का काम है और हम उमीद करेंगे कि हमारा मीडिया आगे से सरकार से सवाल उठाना शुरू करेगा Bureau Report, Punjab Today TV